तो मैंने आज यह तो देख लिया, अगर आपके पास पैसा हो, तो आप FIR भी बदल सकते हो, और इस चीज को पूरूफ करूँगा, पर उससे पहले, लड़ाई किस बारे में हुई, क्यूं हुई, हम इस बारे में बात भी करेंगे, मैं सिधा पॉइंट पर बढ़ता हूँ, अब मेरे को यही था भाई, जो भी गलत फैमी है, डिबेट से सॉल्व करो, अगर आपको लगता है, आप साही हो, तो आप डिबेट करो, मेरे को लगता है, मैं साही हूँ, मैं डिबेट करूँगा, तो कुल मिला कि सब्दों से ही जीतना था इस चीज को, और मैंने पूरी त्यारी की थी, मैंने वहाँ पे सूफा, वहाँ सब लगाया था, कि जब अलविश भाई आएंगे, तो वहाँ बगल में बैठेंगे, ये वो फिलान डिगाना, लेकिन जैसे ही वो आये, एक तो अटाइक करना शुरू कर दिया, उपर से बहुत सारे बंदों के साही है, अलविश ने मेरे को लगबग ये अपने घुटनों से नाक पे मारा, कई बार हातों से मेरे से मूँ पे मारा, और जब मारा, उसके बाद उसने बगल से एक फोन भी उठाया, जो दूसरे एंगल पे रिकॉर्डड़ है, और फोन से मेरे स्पाइन पे मारा, और आप सभी को किया, जान से मानने की धंकी भी दे दी, अब जान से मानने की धंकी एक दो बार नहीं दी, मल्टिपल टाइम्स दी, कम से कम जितना मुझे पता है, तीन बार तो दी ही थी उसने धंकी जान से मानने की और आफ कैमरा भी उसने कई बार जान से मानने की धंकी दी, अब ये सब अपने चीज़ों पर अटल था मैंने बोला मैं sorry तो नहीं बोलूँगा क्योंकि मैंने गलती तो की नहीं है उसके बाद Elvis ने भी थोड़ा try किया था sorry बुलवाने के लिए लेकिन मैंने उसको भी sorry नहीं बोला और ये सब जब हुआ तो शुरू मेरे को लगा मेरे को सिर्फ यहां चोट आई है क्योंकि मेरे को कहीं पर भी दर्द फील नहीं हो रहा था तो मेरे को शुरू शुरू में सिर्फ यहां चोट आई उसके बाद एक जड़ घंटे बाद मेरे को यहां पर दर्द होना शुरू हुआ और फिर 2-3 गंटे बाद मेरे पूरे स्पाइन में दाद दूना शुरू हुआ और इस तरीके से हुआ कि मैं सुही नी पाया सुबह 4 बजे मैंने सुने का ट्राइ गया था मैं दोसके घर साकेद गया था मैंने सुने का ट्राइ गया unfortunately मैं दर्द से सोई नहीं पाया उसके बाद हम जब दर्द हो रहा था तो हम गए वहाँ पे मैक्स होस्पिटल साकित के मेडिकल निकल वाने तो उन्होंने मना कर दिया विदाउट F.I.R नहीं होगा तो मेरा यही था, मेरा दिमाग शौक में था F.I.R हमने की नहीं थी फिर हमने डिसाइड किया कि तो फैर के बारा बजे का सपास हम F.I.R करेंगे लॉच और उसके बाद मेडिकल करवा लेंगे पुलिस के मदद से ही तो हम गए F.I.R करने अब जब F.I.R करने गए तो हमने पूरा पता दिया मेरे को तभी डाउट था कि F.I.R को दबाने कोशिश की जाएगी और वही हुआ अभी मैंने एक आर्टिकल पढ़ा जिसमें Elvis के उपर एक भी वो सेक्शन नहीं लगा जो मैंने F.I.R में लिखवाई थी Attempt to murder का एक भी सेक्शन नहीं है तो कुल मिला कि मैं क्या समझू अगर आपके पैस पैसा हो तो आप F.I.R भी बदल सकते हो मतलब हर्याना में इस तरीके से गुंडगर्दी चल रही है कि एक बंदा आता है मारता है और उसके खिलाब कोई आक्शन नहीं होता उसको पुलिस पकड़के लेके नहीं जाती यहाँ पर इस बात को 24 गंटे हो चुके है और वो बंदा भी हसरा होगा कि उसको कोई पकड़के ले ले गया उसको फरक ही नहीं पड़ा होगा मैं हर्याना के CM खटर जी से request करना चाहूंगा कि इस गुंडे अलवी श्यादों को अरेस्ट करवा इसका background बहुत खराब है जिस तरीके से यूद को inspire कर रहा है guidance को promote कर रहा है उससे साफ साफ पता लग रहा है यूद बहुत गरत वे में motivate हो रही है इससे और यह चीज बहुत ही खराब है तो खटर जी मैं इंडिया के कानून पर बहुत भरसा करता हूँ लेकिन अगर यहाँ पर ना इंसाफी हुई तो एक तरीके से बहुत सारे लोगों को ये तो समझ में आ जाएगा कि इंडिया कानून सिर्फ गरीबों के लिए बना है अमीरियों के लिए नहीं बना है तो मैंने चाहता कि ये कानून भी ये F.I.R. भी दब जाए और साफ साफ पता लग रहा है दबाने की कोशिश की जा रही है इस F.I.R. को अगर ये F.I.R. दबता है तो ये इंडिया के कानून की हार है मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा गुरुगराम पुलिस को और खटर जी को इस ट्वीट में टैग करो और उनको रिक्वेस्ट करो कि ये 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 एल्विश यादो को जितनी जल्दी हो सके इस गुन्डे को जितनी जल्दी हो सके अरेस्ट करा जाए क्योंकि अगर कोई भी ऐसे मार के निकल जाएगा और फिर अपने स्टोरी में डालेगा कि भाई वर्क डेल तो फुलम फुला यही है कि वो वैलेंस को प्रोमोट कर रहा है और उसको पता है कि उसका कोई कुछ नहीं विगाड सकता तो एक तरीके से यह इंडिया के कानून की हार है तो अभी जो मैं F.I.R. लिखवा गाया था मुझे उसकी कॉपी भी नहीं मिली और मुझे लगता है मिलेगी भी नहीं बोला तो वैसे सुबा बिल जाएगी लेकिन I don't think so क्योंकि आर्टिकल में साफ साफ दिख रहा है कि F.I.R. के जो section है वो बहुत अलग किये गए तो इंडिया के कानून का मज़ाग ना बने तो आप लोगों से एक आफ्ली बार request है CM Khattar जी को गुरुगराम पुलिस के उपर tax attack किया जाए ताकि ये मामले को वो लोग seriously ले In the end अगर इस बीच में मुझे कुछ भी होता है में पर कोई भी जान लेवा हमला होता है इसके जिम्हदार Elvis यादव होगा या फिर उसके दोस्त होंगे या फिर गुरुगराम पुलिस होगी जिसने मेरे FIR को पूरा का फूरा बदल दिया और पता नहीं क्या FIR लिख दिया और ये इंडियन कानुन की बेस्ती है ये तो मैंने देख लिया कुछ नहीं भाई अगर तुमारे पास पैसा हो तो कुछ भी कर सकते हूँ ये तो मैने देख लिया भाई झाल